हेलो फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ। ये गेम जो है इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग आपको ट्विस्ट मिलेगी, जो कि है यहाँ पे आप अगर देखोगे तो आपके जो नंबर्स है वो आगे पीछे है, ओके। और इसके लिए जो टाइमिंग है वो टाइमिंग आपको लगाना है एक तो 45 सेकेंड और बड़े लोग हैं तो 30 सेकेंड का, ठीक है। अब देखते हैं गेम कैसे खेलना है। इसके लिए मैंने लिए है राजमा और गेम स्टार्ट करते हैं। जैसे जैसे मैं खेलूँगी वैसे वैसे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने 30 सेकेंड या 45 सेकेंड का टाइम लगाया है तो स्टार्ट करती हूँ। गेम खेलते टाइम दो आपकी जो मेन टिप्स हैं वो देनी है। एक तो आपको सिंगल हैंड का ही यूज़ करना है, एक ही हाथ यूज़ करेंगे। और सेकेंड ये है कि जब आप राजमा रखोगे तो इस राउंड के, इस सर्कल के बाहर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो रखने वाले थोड़ा ध्यान से रखेंगे। टाइम स्टार्ट होता है अब। लाइन से नंबर रखते जाना है, वन टू थ्री फोर, ऐसे बाहर नहीं जाना चाहिए, इसको अच्छे से अंदर रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है फोर फाइव फाइव। गेम बहुत फास्ट खेलना पड़ता है। सिक्स, यहाँ से आगे ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। Four five six seven, four five six seven eight, और यहीं पे मेरा टाइम होता है अप, ओके। इसका मतलब नाइन एंड टेन मेरे खाली है और इस वजह से इस गेम की विनर मैं नहीं हुई हूँ। और एक बात, अगर आप ये ग्रुप के साथ खेल रहे हो और उस टाइम पे अगर ऐसे होता है तो एक तो सबसे मेन जिसका भी ये कंप्लीट होगा उसको आप विनर कह सकते हो, और सेकेंड जो विनर है वो आप कैसे निकालोगे, जैसे किसी का भी ये पूरा गेम नहीं हुआ है, कोई भी टेन तक नहीं गया है, तो आपको क्या करना है कि जिसके उसके नाम के आगे लिख के रखना है। जैसे मेरे एट कंप्लीट हुए हैं तो मेरे आगे एट और मेरा टाइमिंग लिखना है, thirty second, twenty five second, thirty five second, forty five second ऐसे, है ना। तो उस हिसाब से समझ में आएगा कि इस गेम का विनर कौन हो सकता है। पर सबसे मेन, सबसे ज़रूरी, जिसका टेन तक हुआ है वही मेन इस गेम का विनर होना चाहिए, ओके। बहुत इंटरेस्टिंग गेम है, इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, प्लेन पेज लेना है, टेन सर्कल्स निकालने हैं, उसके अंदर आप आगे पीछे करके नंबर्स लिखोगे और टाइम लगाना है बस। टाइमर बहुत ज़रूरी है तो ही ये गेम बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, क्योंकि पार्टिसिपेंट फास्टली रखना चाहते हैं और आगे आगे जैसे नंबर बढ़ता है राजमा हाथ में से फिसल जाते हैं, काउंट करने में टाइम लगता है और इसी में ये गेम ओवर होता है।
तो एक बार ज़रूर खेल के देखना है और आपको गेम कैसे लगा इसका कमेंट भी करना है। Thank you.